WE THE PEOPLE, हम भारत के लोग। एक कहावत आपने सुनी होगी, नया नया मुल्ला प्याज बहुत खाता है। ऐसे ही जो नया नया अम्बेडकरवादी होता है या जिस किसी भाई या बहन को ये पता चलता है कि डॉक्टर Ambedkar ने उनको जीवन दिया है, डॉक्टर Ambedkar की वजह से वो इंजीनियर बने हैं, डॉक्टर बने हैं, अफसर बने हैं, या समाज में इज्जत मिली है, या उन्होंने अपने आप को जाना है कि वो जानवर से इंसान कैसे बने हैं और उनकी क्या वैल्यू है, संविधान में जो अधिकार मिले हैं वो डॉक्टर Ambedkar की वजह से मिले हैं, या बुद्ध के बारे में जानता है तो या किसी महापुरुष के बारे में, तो उसका जो रोम रोम है वो एक साथ ही एक्साइटेड होता है और उसके मन में एक भाव आता है, एक फीलिंग आती है कि वो पे बैक टू सोसाइटी करे या वर्क टू सोसाइटी करे। तो वो छटपटाता है, बड़ा परेशान होता है, क्योंकि उसे जब पता चलता है कि जो कुछ उसके पास है, जो भी कुछ उसने कमाया है, जो भी कुछ उसकी इज्जत है, जो भी कुछ उसका मान सम्मान है, वो डॉक्टर Ambedkar की वजह से है, बुद्ध की वजह से है, महापुरुष की वजह से है। और उन्होंने ये भी कहा है कि आपको कर्ज चुकाना है, पे बैक करना है, वर्क टू सोसाइटी करना है, तो वो उनके कहे के मुताबिक, उनके ऑर्डर के मुताबिक, उनके आज्ञा के मुताबिक और इस ऋण को चुकाने के लिए हर तरह से अपने आप को पेश करता है या पेश करती है। जिनके पास पैसा है वो अपना पैसा देने के लिए तैयार रहते हैं, जिनके पास समय है वो समय देने के लिए तैयार रहते हैं, जिनके पास टैलेंट है वो टैलेंट के लिए तैयार रहते हैं, जो कुछ भी दे सकते हैं वो देना चाहते हैं और भी लोगों को प्रेरित करते हैं। तो पुराने समय में लगभग जब मेरे फादर गांव-गांव जाया करते थे और लोगों को ये कहते थे कि आप मरे का मांस खाना छोड़ दो, बाबा साहब ने कहा है कि पढ़ना है पढ़ो, उस समय लोग अपने ही जेब से पैसे लगा के जाया करते थे, अपनी साइकिल से, अपनी कार से, अपने स्कूटर से, अपने पेट्रोल से, अपने डीजल से। और वहाँ जो उनको रूखी सूखी रोटी खाने को मिल गई ठीक है, वरना अपने घर से लेके जाते थे। और उसके बाद जो वो पैसा कहीं देते थे तो वो पैसा समाज के काम आता था। लोग बड़े ईमानदार थे कि ये समाज का पैसा है, उसमें से खाना नहीं है और ना उसके अंदर दारू पीनी है। मगर जैसे जैसे जागृति आती गई और लोगों में ये बात आती गई कि हमें पे बैक करना है या वर्क टू सोसाइटी करना है और कुछ देना है, कोई इंस्टीट्यूट बनाना है, कोई किताब छपवानी है, कोई पोस्टर छपवाना है, कोई कार्यक्रम लगाना है, कोई सम्मेलन लगाना है, तो अब स्थिति वो नहीं है जो पहले थी। अब स्थिति ऐसी हो गई है कि उसमें बहुत सारे गिद्ध और बहुत सारे कौवे और बहुत सारे सियार और बहुत सारे गीदड़ आ गए हैं। ये गिद्ध, सियार, कौवे, गीदड़ की क्या कहानी है, ये कैसे जानवर हैं कि ये मरे हुए का मांस नोचते हैं, कई बार ये जिंदे का भी मांस नोचते हैं और ये मुर्दाखोर होते हैं।
ये दरअसल किसी काम के नहीं होते, इनको सिर्फ सड़ा गला मांस चाहिए और वो मांस जो मिलता है उनको, वो मिलता है जो ये लगातार लगातार आजकल अपने बैंक के अकाउंट या आईएफएससी कोड या नंबर ये भेज रहे हैं और लगातार व्हाट्सएप पे या डिजिटल मीडिया में दे रहे हैं। ये एक पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि बहुत सारे जो संगठन हैं वो अपनी पर्चियां ले लेके लोगों को भेज रहे हैं और उसमें वो कमीशन भी दे रहे हैं कि आप इतना पैसा इकट्ठा करके लाओगे तो हम इतना पैसा आपको दे देंगे, आप इतना पैसा हमें दे दो। ये काम भी चल रहा है। तो जो नया नया अम्बेडकरवादी है या नया नया जो buddhist है या जो अभी जो नई महिला है अचानक पड़ी है उसको पता चला है, तो वो अपनी भावना को रोक नहीं पाती और ऐसे गिद्ध उनको पहचान लेते हैं और उनके पास पहुंचते हैं और Ambedkar के ऐसे ऐसे किस्से सुनाते हैं कि उनके आंसू निकल आते हैं और उनके भक्त हो जाते हैं और वो जो कहते हैं वो करते हैं। तो दरअसल वो तो अच्छी भावना से देते हैं कि पैसा हमारा कहीं जाएगा तो हम पे बैक कर रहे हैं, अपना कर्ज उतार रहे हैं, मगर वो जो दान दे रहे हैं या जो वो कर्ज उतार रहे हैं या जो वो पैसा दे रहे हैं वो दरअसल Ambedkar मिशन की हत्या कर रहा है। अब वो पैसा ही Ambedkar मिशन को खा रहा है। यानी आप जो दान दे रहे हैं ये सोच के कि इससे Ambedkar मिशन बढ़ना चाहिए, उस दान से, उस पैसे से Ambedkar मिशन खत्म हो रहा है, उसको खत्म किया जा रहा है। ठीक ऐसे जैसे आपको कहते हैं कि जो आप पैसा किसी धर्मस्थल में चढ़ाते हैं जो आडंबर के साथ होता है और वो पैसा फिर आडंबर को बढ़ाता है, तो वो धर्मस्थल में चढ़ाया हुआ पैसा आपके ही बच्चे को आडंबर सिखाता है और आपका नुकसान करता है। तो ये आप बार बार प्रचारित करते हैं और बार बार सुनते हैं और बार बार देखते हैं। ठीक उसी तर्ज पर जितना भी पैसा ऐसे गिद्ध और ऐसे सियार और ऐसे भेड़िए ले रहे हैं, Ambedkar का चेहरा लगाकर, बुद्ध का चेहरा लगाकर, ज्योतिबा फुले का चेहरा लगाकर, पेरियार का चेहरा लगाकर, महापुरुषों का पैर ये लगाकर, वो सारे के सारे डॉक्टर Ambedkar के मिशन को कत्ल कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं। वो दरअसल जहर हैं। इसलिए आपका पैसा डॉक्टर Ambedkar के मिशन के लिए, या ये कहें कि डॉक्टर Ambedkar की फिलॉसफी के लिए जहर है, वो उसको ख़त्म कर रहा है। और अनंत ये जहर आपके बच्चों तक और आप तक भी पहुंचेगा और आपका दिया हुआ पैसा आपके बच्चों को ही ख़त्म कर रहा है, ख़त्म कर देगा। बात बहुत सिंपल है, ज़्यादा दिमाग पर या ज़्यादा मन पर जोर डालने की आवश्यकता नहीं है। कैसे ख़त्म कर रहा है? आप जो पैसा देते हैं दान में, या जो किसी का खाता आता है कि किसी को बनवाना है, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोगों ने अकाउंट दे रखे हैं और बहुत सारे लोगों की पर्चियाँ आ रही हैं। इसका मतलब यह है कि बहुत सारे संगठन चल रहे हैं और बहुत सारी पर्चियाँ चल रही हैं और बहुत सारे अकाउंट आ रहे हैं। तो पैसे मांगने वालों में लोग कौन हैं? सामाजिक संगठन है जो कहते हैं कि हमने सामाजिक कार्यक्रम करना है। किसका करना है? डॉक्टर Ambedkar का करना है। क्या करना है? जन जागृति करनी है, या जन्मदिन मनाना है, या मरदिन मनाना है, या किसी महापुरुष का बर्थडे मनाना है, या उसका कोई जयंती मनानी है, या कोई अधिवेशन लगाना है स्टेट का या राष्ट्रीय लेवल का या कोई छोटा मोटा जिले का।
तो ऐसे संगठनों की संख्या लाखों में है। तो ये लाखों में जो संगठन की संख्या है, ये सारे ही Ambedkar का फोटो लगा रहे हैं और सारे ही कहते हैं कि अम्बेडकरवादी हैं। तो डॉक्टर Ambedkar ने क्या कहा है, महापुरुषों ने क्या कहा है? संघ में रहना है, संगति में रहना है, संगठित होना है, ऑर्गेनाइज होना है। मगर ये तो अलग अलग हैं। तो आपका पैसा इनको पोषक करता है, आपका पैसा इनको पालता है, आपका पैसा अलग अलग संगठन बनाने के लिए प्रेरित करता है। क्योंकि आप पैसा देते हैं तो उनकी दुकान चलती है, उनका मकान चलता है, वो कमाते तो हैं नहीं। कोई भी संगठन का पदाधिकारी कमाता नहीं है, कोई इक्का दुक्का होगा जो कमाता होगा, बाकी कमाते नहीं हैं। तो आपके खर्चे से चलते हैं। तो अलग अलग संगठन बनाकर वो डॉक्टर Ambedkar की आइडियोलॉजी को, डॉक्टर Ambedkar के उस सिद्धांत को कि आपको संगठित रहना है तभी कुछ मिलेगा, उसको ख़त्म करते हैं। तो आपने अगर पैसा देना रोक दिया तो ये मर जाएंगे, तो ये मर जाएंगे तो इसमें जो अच्छे लोग होंगे वो इकट्ठे हो जाएंगे, या आप खुद उनको इकट्ठा करने के लिए बोलेंगे तो उनको मजबूरन इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि आप ये कहेंगे कि हम पैसा जो देंगे वो सेंट्रलाइज सिस्टम में देंगे, केंद्रीयकृत सिस्टम में देंगे, एक जगह देंगे, एक ही जैसे सामाजिक संगठनों को अलग अलग पैसा नहीं देंगे। तो आपसे दूसरे तरह के कौन आते हैं? हम बुद्ध विहार बना रहे हैं, हम Ambedkar भवन बना रहे हैं, हम कबीर भवन बना रहे हैं, हम रविदास भवन बना रहे हैं, हम महापुरुष का भवन बना रहे हैं। तो इन सब की विचारधारा एक सी है, तो उनका सेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए। Ambedkar भवन बना रहे हैं तो सारे भारत के Ambedkar भवन का एक सिस्टम होना चाहिए, सारे Ambedkar भवन एक साथ जुड़ने चाहिए, उनका सेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए। कबीर भवन बना रहे हैं तो सारे कबीर भवन एक साथ होने चाहिए। रविदास भवन बना रहे हैं तो सारे रविदास भवन का एक सेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए। अगर आप बुद्ध विहार बना रहे हैं तो सारे बुद्ध विहारों की एक समिति होनी चाहिए। और चूंकि ये सारे महापुरुष समण समाज के हैं तो इन सबका भी एक सिस्टम होना चाहिए। तो भवन बनाने के लिए पैसा चाहिए तो आप एक जगह पैसा दे सकते हैं कि ये एक नंबर है, इस पर दे दीजिए, आपका पैसा ठीक जाएगा। जैसे गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी लेती है, या क्रिश्चियन जो लोग हैं अपने ईसाई घर बनाने के लिए वो लेते हैं, या मस्जिदों में पैसा जाता है, ठीक वैसे अगर आप इनको सबको अलग अलग पैसे देंगे तो इनका कोई बिल्डिंग नहीं बनेगी, क्योंकि आपके थोड़े पैसे से बनेगी नहीं और देने वाले आप ही हैं। तो आप तो इसलिए कि आपको बाबा साहब का पे बैक करना है, आप तो सबको दे रहे हैं, मगर आपका पैसा कहाँ जा रहा है ये आपको भी पता नहीं है। दरअसल वो बुद्ध विहार बनाने नहीं जा रहा है, वो बुद्ध विहार को खराब करने जा रहा है। सारे बुद्ध विहारों में झगड़े चल रहे हैं, कोर्ट के चल रहे हैं, कुछ में दुकानें हैं, कुछ में मकान हैं, कुछ में लोग मालिक हो गए, कुछ में बिल्डिंगों के मालिक हो गए। बुद्ध विहार की बजाय वो बुद्ध घर हो गए हैं, पर्सनल घर हो गए हैं। तो उनको रोकने का काम भी आपका है। तो आपका पैसा बुद्ध विहार बढ़ा नहीं रहा है, घटा रहा है। वरना अब तक तो सारा सेंट्रल सिस्टम होके Ambedkar भवन जैसी जगह दिल्ली में, जहां बाबा साहब ने जगह वो ली थी, उस पर बहुत बड़ा बुद्ध विहार बन चुका होता। आप ध्यान दीजिए कि वहाँ बना नहीं है, वो जगह सड़ गई है, वो जगह प्राइवेट लोगों के कब्जे में गई हुई है, वहाँ कुछ नहीं होता वहाँ, ये आप ध्यान रखिए।
तो आप जो पैसा देते हैं, आप सोचते हैं कि मैं पत्रिका के लिए पैसा देता हूँ, मैगजीन के लिए पैसा देता हूँ, ये जो पत्रकार है, ये जो बंदा आया है मेरे पास में, ये बड़ा गुणी है, ये लेखक है। भाई उसने एक छोटा सा कोर्स किया है पत्रकारिता का और उसने एक अपना काम चलाया है। उसका काम है कि वो डॉक्टर Ambedkar की बात करेगा तो पैसे लेगा। तो एक बड़ा सिस्टम नहीं बना सके, यानी वो बुद्धिजीवी लोग हैं, मगर वो इतने ही बुद्धिजीवी हैं कि आप उनको पैसा दे दो, आपने उनको दे दिया। एक किताब पंद्रह या बीस रुपये में छपती है, एक मैगजीन बहुत बढ़िया भी छपेगी तो बीस रुपये से ज़्यादा में नहीं छपती है, यानी बीस हज़ार रुपये में एक हज़ार मैगजीन छप जाती है। मैंने छपवा के देखी हुई है, तब तो दस रुपये की छपती थी, बहुत ज़्यादा कॉस्ट बढ़ गई हुई तो पच्चीस में छप जाएगी, तीस में छप जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं है। किताब की कॉस्ट बहुत कम आती है, अगर बल्क में छपे मिनिमम बारह सौ छपती है। तो ये जो हज़ारों किताबें चल रही हैं, क्या इन बुद्धिजीवियों को इतनी समझ नहीं है कि ये एक सेंट्रलाइज सिस्टम करके एक पब्लिकेशन सिस्टम बना लें, एक मैगजीन का एक सिस्टम बना लें और सारे एक साथ मिलें तो वो क्वालिटी वाली मैगजीन बनेगी और जो सर्कुलेट होगी तो पूरे देश में जाएगी, वो लाखों में जाएगी, तो कितना बड़ा पैसा संग्रह होगा उसमें उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से एड मिल सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बहुत सारे विज्ञापन मिल सकते हैं, लोग उसमें विज्ञापन दे सकते हैं, अपने लोग विज्ञापन दे सकते हैं, नेता विज्ञापन दे सकते हैं, तो बड़ा पैसा उसमें आएगा, बड़ा नाम आएगा। मगर इतनी सोच नहीं है, क्योंकि आप जो पैसा दे रहे हैं उससे मैगजीन मर रही है, उससे किताबें मर रही हैं, उससे पत्रकारिता मर रही है। दरअसल उन लोगों की, उन पत्रकारिता करने वालों की इकट्ठे होने की सोच ही नहीं है। अगर आप पैसा देना बंद कर देंगे उनको तो उनकी मैगजीन मरेगी, तो उनकी मैगजीन थोड़े समय के लिए मरेगी, क्योंकि उनका काम ही पत्रकारिता का है, तो उनको फिर इकट्ठा होना पड़ेगा। और जब वो इकट्ठे होंगे तो एक सेंट्रलाइज बड़ा पब्लिकेशन हाउस बनाएँगे जिसमें हजारों मैगजीन निकलेंगी, हजारों किताबें निकलेंगी, वो समाज के लिए फ़ायदेमंद होगा। जब आप पैसा देते हैं तो आप पैसा देते हैं कि हमें एक बैंकिंग सिस्टम बनाना है, तो अलग अलग तरह के लोग आते हैं, कोई चिट फंड आएगा, कोई नॉन बैंकिंग सिस्टम आएगा, कोई नॉन फाइनेंसिंग सिस्टम आएगा, कोई कोऑपरेटिव सिस्टम आएगा, मगर आप ध्यान देंगे कि ये एक साथ नहीं आ रहे हैं। भाई बैंक तो ऑल इंडिया में अगर बनेगा तो एक ही बनेगा ना, अगर नॉन फाइनेंशियल सर्विस बनेगी तो एक बनेगी ना, एक बनेगी तो वो क्रेडिबिलिटी रहेगी उसकी, एक बनेगी तो सिस्टम पूरा रहेगा, एक बनेगी तो पूरे भारत को जोड़ पाएगी। आपने अलग एक बना दिया एक छोटे से ज़िले के अंदर, वो क्या बैंक बनेगा, क्या बैंकिंग सिस्टम बनेगा, वो तो ज़िले का रह जाएगा। ज़िले के बैंक का आप क्या करोगे? तमिलनाडु के अंदर कोई पैसा डालेगा पैसा आएगा नहीं उसका, तो मद्रास में जिसका पैसा आएगा उसका वहाँ बिहार के अंदर तो पैसा आएगा नहीं, क्योंकि बैंक की ब्रांच है नहीं। तो ये सारी सिस्टम जो बन रही है वो सेंट्रलाइज होनी चाहिए। ऐसे ही जो आप पॉलिटिकल पार्टियों को पैसा देते हैं तो दरअसल आप अपना ही नुकसान करते हैं, क्योंकि वो मास्टर की चाबी जो आपको दिमाग में डाली गई है वो नहीं खुल पाएगी। क्योंकि सभी पार्टियों को आप पैसा देंगे या एक पार्टी को एक देगा, एक पार्टी को एक देगा, एक पार्टी को एक देगा, तो आप तो अपने ही घर में अपने ही लोगों से कह रहे हो कि आप अलग लड़ो, आप अलग लड़ो, आप अलग लड़ो। लो तुमको लड़ने के लिए मैं अलग से पैसा देता हूँ, तुमको लड़ने के लिए अलग से देता हूँ, तुमको लड़ने के लिए अलग से देता हूँ, और तुम्हारी सपोर्ट में सोमवार को आऊँगा, तुम्हारी सपोर्ट में मंगल को आऊँगा, तुम्हारी सपोर्ट में बुधवार को आऊँगा। तो आप तो उनकी भी हत्या कर रहे हो और साथ में अपनी भी आत्महत्या कर रहे हो, क्योंकि आप उनको ये नहीं कह रहे हो कि आप इकट्ठे होके आओगे तो तो आप जीतोगे, और आप जीतोगे तब मैं बचूँगा।
मगर आप तो बुराई लेना नहीं चाहते, आप तो बड़े मीठे बने हुए हैं, क्योंकि आपको तो बाबा साहब का जो चमत्कार है अभी पता चला है, आप तो नए नए अम्बेडकरवादी हो। तो आप तो कहते हो कि हम तो सबको सपोर्ट करते हैं जो भी आता है, हम तो सबको पैसा देते हैं, कोई आ जाए, कोई कैलेंडर छपाने वाला आ गया तो ले जाए पैसे हमसे, कोई दिक्कत नहीं, कोई किताब वाला आ गया तो ले जाए छपा के पैसा, कोई कार्यक्रम वाला आ गया तो ले जाए, किसी ने कह दिया कि आपका फोटो भी हम छापेंगे, ये कला है, लोग पैसा लेने के लिए आते हैं। मेरे पास एक बड़ा कलाकार आया, उसने एक पेज निकाला, उसने कहा जी यहाँ बीच में आपका फ़ोटो छपेगा, तो मैंने उसे एक बढ़िया सा फोटो निकाल के देगा कि इस वाले को छापना। कह रहा जी बिल्कुल छापेंगे। कह रहा बीस हज़ार रुपये दे दो। मैंने कहा बीस हज़ार में तो मैं खुद छपा लूँगा, तो बीस हज़ार में क्या छापेगा। तो यहाँ फ़ोटो भी जो छप रहे हैं वो पैसे से छप रहे हैं। और जैसे लोकल मीडिया, जो लोकल ये जो न्यूज़ वाले लोग जो आ गए हैं, ये भी आप ध्यान दोगे उसी की न्यूज़ चलाते हैं जो इनको पैसा देता है, क्योंकि इनको समाज से, समाज की न्यूज़ से कोई मतलब नहीं है। ये बहुत प्यार से उसको आगे बढ़ाते हैं जो इनको पैसा देता है, चाहे वो आदमी गलत है या सही है। इनका ईमान और इनका धर्म पैसा है। आप उनको पैसा देंगे वो आपको भी बढ़ा देंगे आगे, आप जैसे कहोगे वैसे प्रचारित कर देंगे, उसकी चिंता मत करो। इसलिए ये एक समय में एक व्यक्ति को प्रचारित करते हैं जो पैसा देता है, फिर उससे ज़्यादा दूसरा बंदा पैसा देता है तो उसको प्रचारित करते हैं, फिर तीसरे को करते हैं। उनका आइडियोलॉजी से, उनका किसी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। ये उनका बिजनेस, ये उनका व्यापार है, जैसे बाकी जो मीडिया के लोग हैं उनका व्यापार है। तो मीडिया मीडिया सब एक सा है। आप कहोगे बहुजन मीडिया है, बहुजन मीडिया में और मेन मीडिया में कोई अंतर नहीं है, दोनों को ही रिक्वायरमेंट पैसे की है। मेन मीडिया का खर्चा ज़्यादा हो सकता है, मगर बहुजन मीडिया का खर्चा बहुत कम है। जो लोग जानते हैं उन्होंने उनको हायर किया हुआ है। आप देखोगे कि उन्हीं की न्यूज़ चलती है, उन्हीं की ना आती है। सही बात नहीं आ सकती जब तक आप पैसे नहीं दोगे, नहीं तो आप इसको आजमा के देख लेना। तो आप क्या करोगे? तो आपको आंखें खोलनी है, आपको दान देना बंद करना है, आपको पैसा देना बंद करना है। थोड़े समय के लिए पैसा देना बंद कीजिए। ये जो गलत लोग हैं, जो बेकार लोग हैं, ये मर जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, भाग जाएंगे। तो या तो अच्छे लोग बचेंगे या अच्छे लोग पैदा हो जाएंगे, और अगर ना हो तो कम से कम आपका पैसा तो बचेगा, और आपका पैसा ना भी बचे, Ambedkar बात बच जाएगा। क्योंकि जब संगठनों की संख्या कम होगी, जब ग्रुप की संख्या कम होगी, तो लोग इकट्ठे हो जाएंगे। जब इकट्ठे हो जाएंगे तो सब चीज़ बच जाएगी, उससे फ़ायदा होगा। इसलिए नया नया जो अम्बेडकरवादी है, जो नया नया buddhist है, वो अपनी भावनाओं पर काबू रखे, दुनिया को देखे और दुनिया को समझे, और एक सेंट्रलाइज सिस्टम की मांग करे कि जब तक सारे इकट्ठे नहीं होंगे तब तक फ़ायदा नहीं हो सकता। ऐसा ही डॉक्टर Ambedkar ने कहा है, ऐसा ही बुद्ध ने कहा है जब उन्होंने संघ बनाया है। इस बात को समझते हुए, जानते हुए सही Ambedkarite होना चाहिए, सही buddhist होना चाहिए, सही जितने भी महापुरुष की आइडियोलॉजी है उस पर चलना चाहिए, तभी आप सच में पे बैक टू सोसाइटी कर पाएंगे। वरना तो पे बैक टू सोसाइटी के नाम पे भी बहुत सारे दफ्तर खुले हुए हैं।
और हर आदमी पे बैक टू सोसाइटी के नाम पे मोटी मोटी रसीदें काट रहा है और वो इकट्ठा नहीं हो रहा है। यानी आप भारत में देखोगे, फेसबुक पर देखोगे तो चार पाँच छः पे बैक टू सोसाइटी चल रही हैं और वो इकट्ठी नहीं आती। अरे भाई, जब तुम पे बैक टू सोसाइटी कर रहे हो तो आप इकट्ठे हो जाओ ना। इकट्ठे नहीं होंगे भाई, उनके भी धंधे चल रहे हैं। ये सबका ईगो जो सेटिस्फेक्शन का काम है, इसको कहते हैं कि आपका जो ये जो अंतर्मन है उसकी तृष्णा है, उसको संतुष्टि का कारण है, तुष्टिकरण का है, ये आपको नहीं करनी है। अगर आप तुष्टिकरण में लगे रहे, लोगों को खुश करने में लगे रहे, तो आपके बच्चे मारे जाएंगे, क्योंकि अलग-अलग संगठनों को खुश करने से संगठन तो खुश हो जाएंगे पर काम कुछ नहीं होगा। मिशन आपका वहीं चला जाएगा जहाँ से बाबा साहब ने उठाया था और ऑलमोस्ट जा भी चुका है। अगर रोकना है तो रसद बंद कर दीजिए, आप इनका खाना बंद कर दीजिए, इनके पैसे बंद कर दीजिए, थोड़े समय के करके देखिए, उनको ना कर दीजिए कि पहले सेंट्रलाइज सिस्टम में आइए, पहले केंद्रीकृत सिस्टम में आइए, एक सिस्टम में आइए, एक ही अकाउंट आना चाहिए, उसमें से हम देंगे, चाहे वो दलबल है, चाहे वो धार्मिक संगठन है, चाहे वो राजनीतिक संगठन है, चाहे वो सामाजिक संगठन है, चाहे वो आर्थिक संगठन है, चाहे वो मैगजीन है, चाहे वो पत्रिका है, चाहे वो न्यूज़ वाले हैं, चाहे वो पत्रकार है, चाहे वो मीडिया है, चाहे विदेश पढ़ने वाले लोग हैं, किसी भी तरह की सहायता है एक ही जगह से होनी चाहिए और सबका पूरे देश का पैसा एक ही जगह से जाना चाहिए। ये सिस्टम आप बना सकते हैं अगर आप पैसा देना बंद कर दें, और आप पैसा देना बंद नहीं करते हैं तो शिकायत करना बंद कर दें कि कुछ हो नहीं रहा, क्योंकि कुछ हो नहीं रहा, जो कुछ नहीं हो रहा है उसके जिम्मेदार आप हैं, क्योंकि आप इन दुकानों पर जाके खड़े हो जाते हैं तो दुकान बंद क्यों होगी? आप दुकान छोड़िए, दुकान बंद हो जाएगी तो फिर सेंट्रलाइज सिस्टम ऑटोमेटिक बन जाएगा। धन्यवाद।